नमस्कार, आप देख रहे हैं आज तक, मैं हूं आपके साथ rohit sardana. शाम के पांच बज चुके हैं और वक्त हो गया है दिन की सबसे बड़ी बहस का, यानी कि दंगल का। दिल्ली अब शांत है, पटरी पर लौट रही है, लेकिन मौत का आंकड़ा आज बढ़कर इकतालीस हो गया। इस त्रासदी के बीच राजनीति जिस शब्द को लेकर बैठ गई वो है राजधर्म। कल राष्ट्रपति के सामने कांग्रेस अध्यक्ष sonia gandhi की अगुवाई में कांग्रेस ने गुहार लगाई कि सरकार को राष्ट्रपति जी राजधर्म याद दिलाएं। आज बीजेपी ने पलटवार किया कि पड़ोसी देशों के प्रताड़ित अल्पसंख्यकों को नागरिकता पर अपने स्टैंड से पलटने वाली कांग्रेस किस राजधर्म की बात कर रही है। बीजेपी ने कांग्रेस नेताओं sonia gandhi, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी वाड्रा पर नागरिकता कानून के नाम पर लोगों को भड़काने का आरोप भी लगाया। इसी सिलसिले में, में दिल्ली हाईकोर्ट में एक याचिका भी लग गई है। इसलिए आज दंगल में जो सवाल लेकर हम बहस करने आए हैं वो सवाल है कि झगड़ा राजधर्म का है या राजनीति धर्म का। तो बताएंगे आपको आज कौन कौन से मेहमान हमारे साथ हैं, लेकिन उसके पहले जरा दिल्ली के ताजा हालात और उस पर हो रही राजनीतिक बयानबाजी की एक झलक आपको दिखा देते हैं।
हिंसा के हर निशान दिल्ली को मिले जख्म की गवाहियां हैं, लेकिन राजनीति एक दूसरे को राजधर्म सिखा रही है।
कल कांग्रेस पार्टी महामहिम राष्ट्रपति जी के यहां गई थी और हमें राजधर्म के बारे में बताया जा रहा है। Shrimati Sonia Gandhi, please don't preach us Rajdharma. Your record is full of rapid violation, twist and turns for plain and simple vote bank politics. तो अपने राजधर्म के आईने में अपना चेहरा देखे कांग्रेस पार्टी, हमें ना बताया जाए। रामलीला ग्राउंड में आपने क्या कहा था?
sonia gandhi पर रविशंकर प्रसाद का यह पलटवार इसलिए है क्योंकि सोनिया की अगुवाई में कांग्रेस ने राष्ट्रपति से कहा था कि सरकार से राजधर्म का पालन करने को कहें।
To act as the conscious keeper of this government and to remind it of its constitutional duty and the pillars of Raj Dharma.
Sonia Gandhi ने अब कांग्रेस नेताओं की एक टीम भी बना दी है जो हिंसा प्रभावित क्षेत्रों का दौरा कर उन्हें रिपोर्ट सौंपेगी। लेकिन बीजेपी का आरोप है कि सी ए ए के विरोध के नाम पर तो खुद sonia gandhi, राहुल गांधी और प्रियंका वाड्रा ने लोगों को भड़काया।
सोनिया जी, जरा आप अपनी टिप्पणियों को देखिए। और रामलीला ग्राउंड में आपने क्या कहा था? अब इस पार और उस पार फैसला लेना है। ये कौन सी भाषा है? ये उत्तेजना नहीं है तो क्या है?
बीजेपी ने कांग्रेस नेतृत्व पर भड़काने का आरोप लगाया है तो दिल्ली हाईकोर्ट में भी ऐसी ही एक याचिका दाखिल हुई है।
कांग्रेस के सोनिया, राहुल, प्रियंका, ए I am I am के असदुद्दीन, अकबरुद्दीन और वारिस पठान, आपके मनीष सिसोदिया, अमानतुल्लाह खान और वकील महमूद पराचा के खिलाफ हेट स्पीच का केस दर्ज करने की मांग हुई है। दिल्ली हाई कोर्ट ने तेरह अप्रैल तक केंद्र, दिल्ली सरकार और दिल्ली पुलिस को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। कोर्ट में पहुंचा यह मामला दिल्ली के दंगल का तनाव बढ़ा रहा है, तो इस बीच एन डी ए के बुजुर्ग नेता प्रकाश सिंह बादल की दिल्ली दंगों के मद्देनजर आई टिप्पणी सरकार को आईना देखने पर मजबूर कर सकती है।
ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਹੈ। ਅਮਨ, ਸ਼ਾਂਤੀ, ਭਾਈਚਾਰਕ ਸਾਂਝ ਸਾਡੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ।
भाई माइक पहुंचाओ आगे, बिल्कुल नीचे आ गया माइक।
ਔਰ ਜੋ ਵਿਧਾਨ ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, ਤਿੰਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲਿਖੀਆਂ, secularism, ਸੋਸ਼ਲਿਜ਼ਮ ਤੇ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ। ਇੱਥੇ ਨਾ secularism ਹੈ, ਨਾ ਸੋਸ਼ਲਿਜ਼ਮ ਹੈ। ਅਮੀਰ ਅਮੀਰ ਹੁੰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਗਰੀਬ ਗਰੀਬ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਰਿਹਾ। ਤੇ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਦੋ ਲੈਵਲ ਤੇ ਤਾਂ ਹੈ, ਇੱਕ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ, ਇੱਕ ਸਟੇਟ ਇਲੈਕਸ਼ਨ, ਬਾਕੀ ਜਿੰਨੇ ਹੇਠਾਂ ਉਹਦੇ।
लेकिन सी एम आज तक ब्यूरो।
तो आपको बता दें कि दंगल में आज हमारे साथ के के शर्मा है, वो बीजेपी के नेता हैं, प्रवक्ता हैं, पार्टी का पक्ष रखेंगे। अमीर हैदर जैदी हमारे साथ होंगे, वो सी पी आई के नेता और प्रवक्ता हैं। हमारे साथ अरुण भाटिया हैं, वो रिटायर्ड आई ए एस अफसर हैं। हमारे साथ वेदभूषण हैं, वो दिल्ली पुलिस के पूर्व अधिकारी हैं। और हमारे साथ आतिशी होंगी, वो आम आदमी पार्टी की विधायक हैं। आप सबका स्वागत है दंगल में। सबसे पहले मेरा सवाल के के शर्मा आपसे है। कांग्रेस को राजधर्म अपना याद दिला रहे हैं आप, लेकिन सवाल तो सरकार से था, राजधर्म तो सरकार को निभाना था, विपक्ष को थोड़ा ना निभाना था जब दिल्ली हिंसा की आग में जल रही थी।
नहीं रोहित जी, राजधर्म का जो ज्ञान है जो सोनिया जी ने उस दिन दिया जाकर, और जो उन्होंने, इसलिए उनको जवाब हमें जवाब देना पड़ा, इसलिए हमको उनको आईना दिखाना पड़ा कि आप हमें राजधर्म की जो सीख की बात कर रही हैं, आप अपनी गिरेबान में झांक कर देखिए पहले कि आपने राजधर्म आपका क्या रहा है। आप आज से नहीं, सत्तर साल के पूरे इतिहास में आपातकाल के दौरान से लेके आज तक और उसके पहले आपने क्या किया है, आपको अपने गिरेबान में झांकना चाहिए और इसके बाद आपको कोई बयानबाजी करनी चाहिए। केवल महज राजनीति के लिए बयानबाजी करना यह सही नहीं है। और फिर आप अपने ही बयानों को देख लीजिए, आप अपने नेताओं के बयानों को देख लीजिए, आप सर्जिकल स्ट्राइक पर सबूत मांगते हैं, एयर स्ट्राइक पर सबूत मांगते हैं, देश की सेना के सुरक्षा पर के सुरक्षा पर आप प्रश्न उठाते हैं, ये आपका भी धर्म है? क्या धर्म है आपका? हम भी पूछ रहे हैं इनसे।
हम भी पूछना चाहते हैं कि कांग्रेस पार्टी इसका जवाब दे इन सारे प्रश्नों का।
आप दोनों एक दूसरे से पूछते रहिए, पब्लिक मरती रहे।
धारा तीन सौ सत्तर पर आप जब कहते हैं जाके आपके विपक्ष के नेता की ये यू एन का मसला है, तो ये भी हम पूछते हैं कि आपका धर्म क्या है।
नहीं नहीं, आप आप दोनों एक दूसरे से पूछते रहिए, पब्लिक मरती रहे।
नहीं, हम निश्चित तौर से पब्लिक की भी हम उतनी चिंता कर रहे हैं, पब्लिक किसी के लिए काम कर रहे हैं, शांति व्यवस्था के लिए काम कर रहे हैं और दोषियों को पूरी तरह सजा मिले इसके लिए भी हम काम कर रहे हैं, उसको भी हम नहीं छोड़ने वाले।
शुक्र है काम कर रहे हैं तभी इकतालीस लोग मरे।
और इसीलिए आप
काम कर रहे हैं तब इकतालीस लोग मर गए।
नहीं नहीं रोहित जी देखिए, घट मैं बिल्कुल
आप काम कर रहे हैं तब इकतालीस लोग मर गए। लोग चिल्ला रहे हैं सड़कों पर जाइए तो पूछते हैं तो बोलते हैं कि पुलिस को फोन करते रहे, पुलिस आई नहीं।
मेरी बात सुनिए, हमने जिस दिन ही ये घटना में दुर्घटना जो हुई, हिंसा जैसे ही चालू हुई, इसके तत्काल बाद गृह मंत्री जी ने इस पर क्वेश्चन लिया, तत्काल बैठकें बुलाई, सभी दलों की बैठकें बुलाई, पुलिस ऑफिसर्स की लगातार बैठकें हुई, रात तीन बजे तक गृह मंत्री जी इसको अंडर करते रहे और इसको कंट्रोल किया गया।
शर्मा जी ये तस्वीर देख रहे हैं, ये तस्वीर देख रहे हैं, ये जो तस्वीर चल रही है देख रहे हैं, आपको लगता है ये पत्थर दो घंटे में उठा के ले आए होंगे लोग, या ये तैयारी पहले से चल रही होगी?
लेकिन मैं आपको मैं समझ गया, नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, हम तो हम तो कह रहे हैं इस बार
और अगर चल रही थी तो आप इस बात को स्वीकार क्यों नहीं करते कि आप फेल रहे इंटेलिजेंस के लेवल पर यह तय कर पाने में, पता कर पाने में कि आखिर चल क्या रहा है अंदर खाने?
रोहित जी, इसकी भी हमने स्पष्ट रूप से कहा है कि निश्चित तौर से इसकी पूरी जांच होगी और कहां कहां पर लैप्स रहे हैं इस, इसकी भी जिम्मेदारियां भी तय होंगी।
शर्मा जी, आपकी जांच रिपोर्ट से क्या वो इकतालीस लोग वापस आ जाएंगे जिनकी जान गई है?
लेकिन लेकिन नहीं, लेकिन यह भी देखना होगा कि इसको ये जान के पीछे जिन लोगों ने इस तरह की हरकतें की और जिसने इसको उकसा कर और इस तरह की हिंसक जो है गतिविधियों को बढ़ावा दिया, जो गुमराह किया, उनको भी पूरी तरह से सजा मिले, यह भी हमारी वो है।
कब, कैसे?
और इसको इसीलिए हम हमने जान
जिस आदमी की तस्वीरें दो दिन टेलीविजन चैनलों पर चलती रही, उसके घर के दरवाजे पुलिस ने रात को कल जाके ताला लगाया।
बिल्कुल हमने कह दिया ना, नहीं
फॉरेंसिक एविडेंस के नाम पर वहां कुछ बचा होगा आपको लगता है? अब जिस ताहिर को लेकर आपके नेता टीवी पर बयान देते रहे, पुलिस वालों को उसके घर के बारे में जानकारी तक नहीं थी, जबकि दो दिन से टीवी पर चल रहा था।
बहन, नहीं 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 ऐसा नहीं।
यह हालात हैं। आप कह रहे हैं कि हम जांच करेंगे और पकड़ लेंगे लोगों को।
मैं मैं पुलिस को पुलिस को क्या जान के, मैं पुलिस का प्रवक्ता नहीं हो सकता, लेकिन मैं सरकार की ओर से आपको निश्चित तौर से कह सकता हूं कि किसी भी इस तरह के हरकत करने वाले, चाहे वो tahir hussain हो, चाहे अन्य और भी हैं, किसी को नहीं बख्शा जाएगा, किसी को नहीं छोड़ेंगे। और हम आज को आपकी बता दें कि हमारी कार्रवाई का ही असर है। अब लोग जो है इसमें भी जो है राजनीति करना चाहेंगे और वो भी अब आपके सामने आएगा, वो दिखेगा अब आपको।
शर्मा जी, जे एन यू में नारे लगे, आपने कहा किसी को नहीं बख्शा जाएगा, आज तक कुछ नहीं हो पाया। जामिया में इतनी बड़ी हिंसक वारदात हो गई, आपने कहा किसी को नहीं बख्शा जाएगा, अभी तक किसी का पता नहीं। लोगों ने कह दिया बाहर से आए थे, आपने मान लिया बाहर से आए थे, किसी को ना नाम पता ना पता मालूम।
अब मैं बताता हूं,
जो आदमी आपने दो दिन पहले कहा कि पुलिस ने पकड़ लिया शाहरुख नाम का, वो आदमी आज पुलिस बताती है कि साहब हमको पता ही नहीं कि कहां चला गया।
नहीं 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 नहीं
और फिर आप जब ये कहेंगे बैठकर देश के सामने कि नहीं साहब हम तो बिल्कुल इंसाफ कर देंगे, कोई कैसे यकीन करेगा आप पर?
मैं रोहित जी आपको बताता हूं, आपने जे एन यू का जिक्र किया।
जे एन यू में बाकायदा नहीं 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 मैं इसलिए कह रहा, मैं ठीकरा नहीं है, ये सत्य, ये सत्य नहीं हो तो आप बताइए मुझे, ये सत्य नहीं है, आपको एक्सपोज करना पड़ेगा, आपको केजरीवाल को एक्सपोज करना पड़ेगा कि कन्हैया का जो चार्जशीट है और जे एन यू में नारे लगाने वालों के उनके चार्जशीट को अभी तक उन्होंने पटियाला कोर्ट में सबमिट करने से मना किया है।
क्योंकि आपको सूट करता है इसलिए आप वहां से बताना शुरू करते हैं, क्योंकि आप केजरीवाल के सिर ठीकरा डाल सकते हैं इसलिए वहां से बताना शुरू करते हैं। यहां से बताइए ना कि शाहरुख कहां गया, शाहरुख कहां गया? आप तो कह रहे थे कि गिरफ्तार हो गया। मैं मुझे केवल यह बता दीजिए शर्मा जी, पूरे चुनाव में आप arvind kejriwal को एक्सपोज करते रहे, पब्लिक ने आपको क्या दिया? आठ सीटें गिनती थी रो रो कर।
ठीक है रोहित जी, चुनाव अलग है।
आप मुझे केवल यह बता दीजिए वो शाहरुख कहां गया, वो शाहरुख कहां गया, वो शाहरुख कहां गया?
रोहित जी, रोहित जी चुनाव चुनाव इसका पैमाना, मुझे मेरी एक बात मेरी एक बात सुनिए रोहित जी, चुनाव इस बात का पैमाना नहीं है कि कोई देश तोड़ने की गतिविधि की बात करे और उस पर कार्रवाई की बात करें।
आप बताइए तो कि पुलिस ने कहा था गिरफ्तार कर लिया, अब वो कहां है? अच्छा, आप जीते तो वो पैमाना हो जाता है, लेकिन आप हार जाएं तो वो पैमाना नहीं होता।
हम ये दोष तोड़ने हमने हमने नहीं कहा भैया इसको पैमाना जोड़ा, और हम आपको इसलिए कहना चाहते हैं कि ये यदि देश तोड़ने वालों का ये समर्थन करेंगे और इनके नेता यदि इस तरह की हिंसक गतिविधियों में शामिल
आतिशी, आ रहा हूं आपके पास भी, एक मिनट रुक जाइए।
रोहित जी, इनसे एक सवाल है मेरा।
होंगे और इस तरह से वहां हिंसा फैलाएंगे, चाहे जो इनके ताहिर हुसैन जैसे जो नेता हैं वो लोग, तो ये इन पर
रोहित जी, रोहित जी,
मैं आपसे केवल एक सवाल
कार्रवाई होगी ही होगी, इनसे
रोहित जी,
पूछ रहा हूं
कोई नहीं बचेगा।
मेरा इनसे एक सवाल है।
आतिशी, आप सवाल पूछ लीजिएगा, लेकिन उसके पहले मैं इनसे एक दो सवाल और करना चाहता हूं, थोड़ा सा रुकते हुए माफी के साथ।
रोहित जी,
आप मुझसे बार बार कह रहे हैं tahir Hussain, Tahir Hussain, Tahir Hussain.
रोहित जी मैं नहीं, रोहित जी पहले मुझे मुझे एक चीज पूछने दीजिए।
Sir, Tahir Hussain परसों से टीवी पर था, ताहिर हुसैन पर कल रात को टीवी के दबाव में आपने एफ I R दर्ज की, लेकिन ताहिर हुसैन है कहां?
रोहित जी,
पुलिस ने पकड़ा क्यों नहीं अब तक? क्यों नहीं पकड़ा?
अब ये ये इसके लिए आप स्वतंत्र नहीं नहीं बिल्कुल साहब।
अगर वो मास्टरमाइंड है उसको पकड़ के तो लाते, देश के सामने रखते कि ये आदमी है, इसने करवाया।
रोहित रोहित जी सुनिए तो, रोहित जी सुनिए तो, ये कानूनी कार्रवाई ना कानून के माध्यम से होगा ना, इसमें कोई पूर्वाग्रह थोड़ी ना है। बाकायदा उसकी जांच हो रही है, पुलिस उस पर जांच कर रही है, उस कल उसकी फैक्ट्री सील हुई है, उस व्यक्ति को भी पकड़ेगी पुलिस, लेकर भी आएगी और कानून की तरह कार्रवाई हो। ये कोई सरकार नहीं करती है, कानून ही काम करेगा, दिल्ली की पुलिस काम करेगी, लेकिन सरकार की इसको करने में कहीं अड़ंगा नहीं आने देगी, किसी विरोधी इसको जो है बचने नहीं देगी, किसी को अपराधी को।
इनसे एक सवाल पूछना होगा मुझे। रोहित जी, रोहित जी,
ओके
इसके लिए हम कमिटमेंट है।
मेरा एक सवाल है इनसे।
आतिशी,
बाकी काम सुरक्षा एजेंसियों का है, पुलिस का है, उनको कार्रवाई करना होगा, नहीं
रोहित जी, रोहित जी, रोहित
ओके सर,
करेंगे तो उनकी जिम्मेदारियां भी तय होंगी।
जी,
ये मैं आपको वादे बिल्कुल साफ साफ कहना चाह रहा हूं।
सर देख रहे हैं, नहीं नहीं सर, अगर मैं आपको पिछले छह महीने का ही देश की राजधानी का हाल बताने लगूंगा तो लोग आपसे सीधा सवाल पूछेंगे आपने कमिश्नर पे क्या कार्रवाई की, आपने तो एक्सटेंशन दे दिया था।
रोहित जी,
अभी आऊंगा इस सवाल पर भी। आतिशी मरलेना, बोलिए क्या कहना चाहती हैं?
देखिए, मेरा एक इनसे सिंपल सा सवाल है। ये कह रहे हैं कि जी आम आदमी पार्टी ने कुछ किया, इसने कुछ किया, फलाने ने कुछ किया। मेरा भाजपा के प्रवक्ता से एक सवाल है जी, आपने क्या किया? लॉ एंड ऑर्डर में दिल्ली में जिम्मेदारी आपकी है। अगर आप मान लीजिए किसी भी पार्टी के किसी भी नेता ने भड़काऊ भाषण दिए पिछले इतने महीनों में दिए, चाहे वो हमारी पार्टी का हो चाहे वो आपकी, आपने कार्रवाई क्यों नहीं की? आपने जे एन यू पे कार्रवाई नहीं की, आपने जामिया पे कार्रवाई नहीं की, आप एक व्यक्ति पे कार्रवाई कर देते,
क्यों नहीं किया है सर? आप आपने हमने तो
एक सेकंड सर,
आप एक
किया है भाई।
आप बोल रहे थे वो केवल हाथ उठाए रहे।
एग्जाम्पल सेट कर देते। दिल्ली पुलिस आपके अंडर आती है, क्यों नहीं किया आपने? दूसरी बात, दूसरी बात ये बताइए, तीन दिन तक दिल्ली में आग लगती रही, दिल्ली पुलिस आपके अंडर है, लॉ एंड ऑर्डर आपके अंडर है, क्या किया आपने? आपके ही एलाय अकाली दल के सांसद कॉल करके खुद एक बयान दे रहे हैं, वो क्या कह रहे हैं कि एक परिवार जो मेरा परिचित था वो फंसा रहा, मैंने पुलिस को बार बार कॉल किया, बताया कि मैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हूं, पांच घंटे तक पुलिस नहीं पहुंची। अगर पुलिस परिस्थिति को संभालने में नाकाम थी तो आपने सी आर पी एफ को क्यों नहीं बुलाया? आपने आर्मी को क्यों नहीं बुलाया? आपने कर्फ्यू क्यों नहीं लगाया? क्या आप चाहते नहीं थे कि दिल्ली के हालात सुधर जाएं? जो भी इसमें शामिल है पुलिस को सख्त से सख्त कार्रवाई करनी चाहिए। क्यों नहीं कर रही पुलिस कार्रवाई? क्यों नहीं तीन दिन तक दिल्ली में पुलिस ने हिंसा रोकी? और अगर पुलिस नाकाम थी तो आपकी केंद्र सरकार ने, आपके गृह मंत्री ने, आपके नियुक्त एल जी साहब ने सी आर पी एफ को क्यों नहीं बुलाया, आर्मी को क्यों नहीं बुलाया? आपने इतने दिन तक दिल्ली में आग लगने दी, आज बयालीस लोगों की मौत हो गई है, सैकड़ों लोग घायल हैं, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुसलमान हो, चाहे वो पुलिस वाले हो, चाहे वो सिविलियंस हो, हैं तो वो दिल्ली वाले हैं, तो वो हिंदुस्तानी। जब लॉ एंड ऑर्डर की जिम्मेदारी आपके हाथ में थी तो आपकी सरकार हाथ पे हाथ धरे क्यों
नहीं नहीं, मुझे भी एक
अच्छा, मैं एक
बैठी थी?
मुझे ही पूछना।
सवाल पूछना चाहता हूं आतिशी आपसे भी, मतलब लॉ एंड ऑर्डर कह के कि भाई ये तो हमारे हाथ में नहीं है, आपका सब चीज से मुक्ति हो जाती है ना, फिर आपके नेता कुछ भी बयान देते रहे, जब तक टीवी पे पकड़ के उनको धर के सामने खड़ा नहीं कर दिया जाएगा देश के, आप तब तक उन पे ना कोई कार्रवाई करने के बारे में सोचेंगे, ना ही उनकी तरफ आंख उठाकर देखेंगे, उनको खुली छूट रहेगी तब तक, चाहे वो अमानतुल्लाह का मामला हो, जो आज भी जब arvind kejriwal कह देते हैं कि दो डबल सजा दे दीजिए अगर हमारा आदमी है, तब भी आपके विधायक उसको पैरवी करते हैं खड़े होकर।
रोहित जी, रोहित जी, रोहित जी, रोहित जी, आज भी आम आदमी पार्टी ही है जिसने एफ I R file होने पे tahir hussain को तुरंत सस्पेंड कर दिया। बताइए ना भाजपा ने क्या किया कपिल मिश्रा के खिलाफ, बताइए ना भाजपा ने क्या किया अनुराग ठाकुर के खिलाफ, बताइए ना भाजपा ने क्या किया प्रवेश वर्मा के खिलाफ, बताइए ना भाजपा ने क्या किया योगी आदित्यनाथ के
नहीं नहीं, क्या किसकी तुलना किससे है इनकी?
अभी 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 आप जवाब दे दीजिए।
खिलाफ, जो दो महीने तक चुनाव में भड़काऊ भाषण दे रहे थे। दिल्ली की पुलिस इनके अंडर आती है। मान लीजिए कि अमानतुल्लाह खान ने भड़काऊ भाषण दिया, अरेस्ट करिए उन्हें। कपिल मिश्रा ने भड़काऊ भाषण दिया, अरेस्ट करिए उन्हें। करिए अरेस्ट अनुराग ठाकुर को, करिए अरेस्ट प्रवेश वर्मा को, करिए अरेस्ट योगी आदित्यनाथ को। कोई भी ऐसा व्यक्ति जो हिंसा में शामिल है, कोई भी ऐसा व्यक्ति जो हिंसा को भड़का रहा है, आप तुरंत एक्शन लीजिए।
आतिशी मरलेना जी, आप तुलना कर रही हैं उनकी जिनकी जुबान पे
आप एक भी व्यक्ति पे एक्शन लेंगे उसके बाद दूसरे व्यक्ति की हिम्मत नहीं होगी कि वो ऐसे कि वो ऐसे भड़काऊ भाषण दे, कि वो ऐसे किसी भी हिंसा में शामिल हो।
नफरत थी, उससे जिसके घर में पूरा जखीरा पकड़ा जा रहा है पेट्रोल बमों का, उससे जिसके घर में पूरा जखीरा पड़ा जा रहा है एसिड बमों का, पन्नियों में भर भर के तेजाब बम बनाए गए, उसके बाद आप कैसे अपने आप को डिफेंड करेंगे?
आप एक्शन लीजिए ना तुरंत, आप बिल्कुल एक्शन लीजिए, आप बिल्कुल तुरंत एक्शन लीजिए।
वहां तो आपके पास चारा ही नहीं बचता ना कि कैसे कह दें इसको। तब भी आप लोग कह रहे हैं कि नहीं साहब ये तो खुद पुलिस के पास था, ये तो विक्टिम है, पीड़ित है बेचारा।
उनके हमने इसी बिल्कुल रोहित जी, रोहित जी, रोहित जी, हमने तो उसे तुरंत सस्पेंड कर दिया। क्या किया कपिल मिश्रा के बारे में इनसे पूछिए। कपिल मिश्रा जो डी सी पी के साथ खड़े होकर दंगा भड़का रहे थे, जो लॉ एंड ऑर्डर को तोड़ने की धमकी दे रहे थे, कपिल मिश्रा जो डी सी पी के साथ खड़े होकर बोल रहे थे कि अगर पुलिस ने दो दिन में खाली नहीं किया तो हम कानून को अपने हाथ में लेंगे।
मैं जवाब दे देता हूं सर उनको।
बताइए क्या कर रही थी पुलिस, बताइए क्या कर रही थी केंद्र सरकार, बताइए क्या कर रहे थे गृह मंत्री amit shah जो इस दिल्ली के शहर में लॉ एंड
के के शर्मा फटाफट जवाब दीजिए, फिर आमिर हैदर जैदी। वो
जो
ऑर्डर के मालिक हैं।
उन्होंने कहा हमारे आदमी के ऊपर आरोप लगे, हमने तुरंत कार्रवाई की।
बताइए,
सबसे पहले arvind kejriwal ने कहा कि इसको दोगुनी सजा दे दो अगर हमारा आदमी आपको लगता है जिम्मेदार है, दोषी पाते हैं आप तो।
किसमें कार्रवाई की?
उसके बाद जैसे ही एफ I R दर्ज की पुलिस ने, उसको सस्पेंड कर दिया गया। वो कह रहे हैं आप तो अपने नेता के ऊपर कार्रवाई करना दूर, उसकी जय जयकार कर रहे हैं।
रोहित जी मुझे एक बात सुनिए ना, इसके अलावा केजरीवाल जी के सामने रास्ता क्या था? ये हाई मॉरल ग्राउंड लेने के सिवाय उनके पास रास्ता क्या था? वहां सारा जखीरा उनके
आप तो हाई मॉरल ग्राउंड भी नहीं ले रहे, आप
आप सस्पेंड कर
नेता के घर,
तो हाई मॉरल
दीजिए कपिल मिश्रा को,
उसके, सुनिए मेरी बात सुनिए सर, एक मिनट सुनिए, आप किसकी तुलना किससे कर रहे हैं?
ग्राउंड भी नहीं ले रहे शर्मा जी, आप तो हाई मॉरल ग्राउंड तक नहीं ले रहे, आपने किनारे कर दिया उसको।
मैं ये कह रहा हूं, जो मेरी एक मिनट सुनिए ना, ये इसकी तुलना ये किससे कर रहे हैं?
आप कपिल मिश्रा को सस्पेंड कर दीजिए, आप अपने लक्ष्मी नगर के विधायक अभय वर्मा को सस्पेंड कर दीजिए, आप प्रवेश वर्मा को सस्पेंड कर दीजिए, आप योगी आदित्यनाथ को सस्पेंड कर दीजिए।
एक व्यक्ति जो अपने घर में हिंसा का पूरा सामान लेके बैठा है, जो अपने इशारे पर जिसके फोटोग्राफ सामने है, जो लगातार हिंसा करवा रहा है, आग के गोले बरसवा रहा है, जो वहां से तलवार और गोलियां चलवा रहा है, उस व्यक्ति की तुलना आप कर रहे हैं उसके, और वो सारे वीडियो फुटेज सामने आ गए।
कपिल मिश्रा ने पुलिस वालों के साथ खड़े होके लॉ एंड ऑर्डर तोड़ने की धमकी दी थी, रोज टेलीविजन पे चल रहा था।
उस समय केजरीवाल के पास रास्ता क्या है?
बताइए आपने कपिल मिश्रा पे
एक एक
लेकिन मैं एक
क्या एक्शन लिया,
करके बोल लीजिए ना सर, मेरा एक
चीज पूछना चाहता हूं, आप बंद
बताइए
रिक्वेस्ट है।
कराइए ना उनको,
आपने अभय वर्मा पे क्या एक्शन
नहीं नहीं एक सेकंड रुकिए ना,
आप उनको बंद कराइए पहले।
लिया।
मेरा मेरा आप दोनों से रिक्वेस्ट है।
आपके लक्ष्मी नगर के विधायक
नहीं नहीं उनको बंद कराइए ना
आतिशी जी एक सेकंड,
सड़क पे चल रहे थे,
आतिशी जी को।
अच्छा रोकिए, रुक तो आप तो रुकिए पहले, वहां आवाज जाने में दस सेकंड लगता है, आप तो सामने बैठे ना, एक सेकंड रुकिए ना।
लोगों को शांत करने के बजाय दंगा भड़का रहे थे। बताइए ना, आपने अभय वर्मा पे एक्शन लिया?
आतिशी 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 आतिशी, मेरा मेरा एक रिक्वेस्ट है,
आपके लक्ष्मी नगर के विधायक हैं वो, दंगे के जब मामला लक्ष्मी नगर में गर्म हो रहा था, विधायक होने के नाते
नहीं आप
एक सेकंड रुकिए तो
वो लोगों को शांत नहीं
लगातार मत बोल रहे थे,
सही आतिशी, एक सेकंड रुक जाइए ना
कर रहे थे, वो लोगों के बीच में जाके दंगे भड़का रहे थे। आपने क्या किया बताइए?
आतिशी, एक सेकंड रुक जाइए, एक सेकंड रुक जाइए, एक एक करके बोले तो अच्छा लगता है, कम से कम आप दोनों की बात रजिस्टर होगी। आप एक दूसरे के ऊपर बोलेंगे तो केवल पार्टी में जाके बता पाएंगे कि देखो मैं तो अपना काम करके आ गया, लेकिन जिस जनता को सुनना है, समझना है, उन तक आपकी बात नहीं जा पाएगी। इसलिए प्लीज मेरा निवेदन है एक एक करके बोले आप।
मैं इसीलिए
एक सेकंड, आप दोनों एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं, जरा मैं तीन तीन लोग और हैं, एक सेकंड सर, तीन लोग और हैं, तीस तीस सेकंड है, तीन लोग और हैं, उनके कमेंट भी लेने मुझे, जल्दी आइए।
नहीं नहीं आरोप नहीं लगा रहा, मुझे मुझे जवाब देने दीजिए, मुझे एक बार जवाब देने दीजिए, इसके बाद आप बोले। मैं मैं यही कह रहा हूं, और आप यहां बासठ विधायक के साथ जीते हैं, आपकी कोई जिम्मेदारियां नहीं है। आपके नेता बैठ के जो है राजघाट में धरना देंगे, आपके पास अरे पुलिस, केवल पुलिस, आपके कुछ मॉरल
पुलिस है उनके पास, दिल्ली पुलिस उनके अंदर है, लॉ एंड ऑर्डर उनकी
आप
नहीं बची आपके
जिम्मेदारी
बताइए ना,
पास,
है,
सी आर पी, आपने
पुलिस आपके
लॉ एंड ऑर्डर रोकना उनकी
पुलिस और
पास कोई, और
जिम्मेदारी है,
सी आर पी एफ ने क्या किया बताइए?
आपके लोग बैठ के दंगा भड़काएंगे
लॉ एंड ऑर्डर कंट्रोल करना उनके खाते में आता है, बता
जब लॉ एंड ऑर्डर आपके पास है, आपने
आपके।
दीजिए आप मुझे,
क्या किया
रोहित जी
आता है तो
बताइए?
सुनिए, केवल पुलिस नहीं, एक,
बताइए।
आपने आर्मी को क्यों नहीं बुलाया?
एक प्रशासन मेरी ये भी तो सुनिए ना, एक नेता है ना, एक नेता है, उसकी अपनी भी तो कुछ वो होगी।
सी आर पी एफ बुला लेते, आप आर्मी बुला लेते, आप कर्फ्यू लगा देते।
इनके बासठ विधायक जो जीते वो जाके क्षेत्रों में शांति की अपील नहीं कर सकते थे।
सर, आप अपने
ये
अच्छा तब
भाजपा की केंद्र सरकार
लोग क्या आग आग लगा रहे थे वहां
तब
की जिम्मेदारी
पे?
दंगा रुक जाता है,
तय करिए,
आज नहीं सुनिए ना मेरी बात,
तब दंगा रुक जाता।
पुलिस आप दे दीजिए पुलिस arvind kejriwal को।
मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि इनके नेताओं की अब पकड़ में आ रहा है कि इनके नेता अपने घरों से अपने
अगर आपकी दिल्ली में लॉ एंड ऑर्डर नहीं संभलती है तो arvind
चलिए एक सेकंड,
घरों से आग लगवा रहे थे,
kejriwal को दे दीजिए।
आप
इनके नेता जो है आम आदमी पार्टी के लोग
आप arvind
के के जी,
दंगा करवा रहे थे और
kejriwal को दे
आतिशी जी,
अब जांच से वो चीजें सामने आ रही
दीजिए लॉ एंड ऑर्डर की जिम्मेदारी।
के के जी,
हैं, इसलिए ये आग
अगर दिल्ली में आप दिल्ली
केके जी,
लग रही है।
की लॉ एंड ऑर्डर के हालात आपसे नहीं
केके जी, जांच से नहीं, अभी टीवी में
अभी
संभलते हैं
सामने आई है,
बहुत चीजें सामने आएंगी
तो दे दीजिए arvind
जांच अभी होनी बाकी
आपकी,
kejriwal और आम
है,
अभी
आदमी पार्टी को जिम्मेदारी।
जांच करके आपको सामने लाना है, पुलिस को सामने लाना है, अभी टीवी पर सामने आया है, जांच आपको करवानी है जो कि अभी तक कुछ हो नहीं रहा।
बहुत सी चीजें आपकी सामने आएंगी। मैं इसीलिए कह रहा हूं बहुत सी चीजें अभी आम आदमी पार्टी की सामने आएंगी।
अब एक सेकंड, अरुण भाटिया जी, वेद जी और आमिर हैदर जैदी, तीन लोग और हैं मेरे साथ, जरा उनका व्यू पॉइंट भी सुन लीजिए। आप दोनों ने अपनी अपनी बात रख दी। राजनीतिक बयानबाजी तो लगातार हो रही है और हम पहले दिन से कह रहे थे जिस तरीके की बयानबाजी हो रही है आमिर हैदर जैदी, जिस तरीके से आप लोग कह रहे हैं कि हाय नागरिकता चली जाएगी, हाय नागरिकता चली जाएगी, जैदी साहब नागरिकता किसी ने गई, किसी की नहीं गई, लेकिन इकतालीस बयालीस लोगों की जान चली गई। बड़ा अच्छा लग रहा होगा ना आज तो आपको, बहुत खुश होंगे आज आप कि देखो हमने नारा लगवाया, बयालीस लोग मर गए।
रोहित जी, इन्हें सुन लीजिए। वतन को आग लगाई है बागबानों ने, गुलों के नाम पे शोले उगाए जाते हैं। ये शहर है कि तमद्दुन की लाश है कोई, यहाँ चिता की धरा घर जलाए जाते हैं। इन्हें राजधर्म दिलाने वाला कोई बचा नहीं है शख्स दुनिया के अंदर।
बढ़िया है सर, वहां आप शर्जील इमाम का भाषण करवाते हैं और यहां आके हमको कविताएं सुनाते हैं।
सैकड़ों लोगों को कहना चाहिए घर जल गए, सैकड़ों दुकानें जल गई, सैकड़ों लोग जख्मी हो गए।
ये क्या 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 बोल रहे हैं?
कविता नहीं सुनाना हूं, अपनी पीड़ा बयान कर रहा हूं। अब कविता आपकी समझ में नहीं आए तो मैं क्या करूं रोहित जी?
हो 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 हाँ,
ये कविता भी शब्दों में पिरोई हुई है।
यही तो है ना सर, वहां भाषण दिलवाते हैं लड़कों से और यहां आके पीड़ा बताते हैं।
मसला ये है रोहित जी कि सैकड़ों वीडियो वायरल है मीडिया के ऊपर, तरह तरह की वीडियो सामने आ रही है। अब रोहित जी बोलूं या चुप जाए, खामोश हो जाऊं?
बोलिए ना, सुन रहा हूं, बोलिए।
भड़काऊ, एक काम कीजिए ना कि भड़काऊ भाषणों के लिए बीजेपी बीजेपी के नेताओं को का अभिनंदन होना चाहिए, उन्हें पद्मश्री मिलना चाहिए, और जो विपक्ष के नेता हैं उन्हें सूली पर चढ़ा देना चाहिए। आपकी पुलिस के अंदर पुलिस ने सैकड़ों घर जल गए, सैकड़ों घर जले, सैकड़ों दुकानें चली, सैकड़ों लोग जख्मी हुए, चालीस से ज्यादा लोग मौत के गाल में समा गए, और बड़ी तत्परता के साथ पुलिस ने पोशाक देखकर एक दंगाई की पहचान की है जिसका नाम ताहिर है। क्या पोशाक देखकर पहचान की है? हम ये सब देख रहे हैं।
अच्छा,
मसला यह है कि आपने जिसने पूरे दिल्ली को जलाया
ताहिर की पोशाक देखकर पहचान की है?
उसने टोपी भी नहीं लगाई थी,
और उसने जिसने कहा डी सी पी के सामने कि दो तीन दिन मुझे दे दीजिए, तीन दिन के बाद हम दिल्ली जला देंगे, उस पर कोई कार्रवाई नहीं होती है।
वो पत्थर देख के आपकी आंखें बंद हो गई थी क्या? वो एसिड बम, पेट्रोल बम देख के आपकी आंखें बंद हो गई थी क्या? ताहिर की पोशाक देख के पहचान हुई है? अरे इतना तो उसकी पार्टी नहीं बचा रही जितना आप लेट रहे हैं बचाने के लिए उसको।
उसने कैप भी नहीं लगाई थी उस टाइम पे,
मेरी कोई आंखें बंद नहीं होती है, मेरी कोई आंखें बंद नहीं है रोहित जी।
तो पैंट शर्ट स्वेटर में था।
फिर मौत की आंधी उठती है, फिर दंगों के बादल छाए हैं। मैं सोच रहा हूं इनका भी पहले की तरह अंजाम ना हो, इनके इनके भी मुकद्दर में लिखी एक खून से लुथड़ी शाम ना हो।
ये किसके लिए सुना रहे हैं? ताहिर के लिए?
लिख के लाए वो।
और कुछ नहीं है। पता चला कहना चाहिए कि दंगों के लिए किसे फांसी पर चढ़ाया जाएगा, किसी भी सूली पर चढ़ाया जाएगा।
ताहिर के लिए सुना रहे हैं क्या ये कविताएं?
हो सकता है कि कल को कोर्ट के अंदर बहुसंख्यक वर्ग की भावनाओं को ठेस न पहुंचे, उसे सूली पर भी चढ़ा दिया जाए।
बड़ा कष्ट हो रहा है आपको ताहिर पर एफ I R होने से,
लेकिन कपिल मिश्रा, अनुराग ठाकुर, जिन्होंने दंगों में घी डालने का काम किया, जिन्होंने सूली में पटकथा लिखी और रोज पांच बजे जो एक पटकथा लिखी जाती है देश को जलाने के लिए, ये सब इसके लिए जिम्मेदार है।
बड़ा कष्ट हो रहा है आपको ताहिर के ऊपर एफ I R होने से। आमिर हैदर जैदी, इतना तो आतिशी ने बचाव नहीं किया जितना आप कर रहे हैं कि पोशाक देख के उस पर एफ I R कर दी। बड़ा सर, ये तो तस्वीरें चल रही हैं ऊपर से पेट्रोल बम गिरने की, आप कह रहे हैं कि पोशाक दिख रही है आपको उसमें। कमाल है सर, बहुत ही बढ़िया, मतलब कमाल का आपका दर्शन आज सामने आया।
तो पैंट शर्ट और मैरून स्वेटर में थे। उनको
आतिशी
रोहित जी,
दोबारा पोशाक दिखाओ एक
नहीं नहीं सर, सर
रोहित जी, सौ सैकड़ों वीडियो क्लिप चल रही है, सैकड़ों वीडियो क्लिप है, सैकड़ों घर जलाए गए, सैकड़ों दुकानें जलाई गई,
आप दोबारा पोशाक देखिए उनकी क्या पोशाक पहनी हुई थी। वो तो कोई पोशाक ऐसी थी नहीं, पैंट शर्ट स्वेटर था,
नहीं नहीं सर,
मैं
पूरा देश देख रहा है, लेकिन
बहुत बढ़िया सर, आप दूसरों पे
स्मेल कैप भी नहीं था।
पोशाक देखकर पहचान देखने की पहली सामने नजर आई है।
आरोप लगाइए हेट स्पीच का, और खुद वीडियोस में भी ढूंढिए कि किस धर्म का वीडियो मेरे पास आया है।
बहुत बड़ी तत्परता से पुलिस ने कार्रवाई की है।
आपके व्हाट्सएप में भी भगवा हरा होके आता है क्या मैसेज जब आता है तो?
हमने उसे भी देखा है जो हाथ में गोली लेके चला रहा है, हमने उसे भी देखा है जब पुलिस कहना चाहिए पत्थर इकट्ठे कर रही है, हमने वो भी देखा है जब पुलिस दंगाइयों को इशारा कर रही है।
यह हालत है क्या आपकी आज? नहीं नहीं, आपके व्हाट्सएप में भी भगवा और हरे होके मैसेज आते हैं क्या?
हमने सब देख रहा है, हम सब देख रहे हैं इस देश के अंदर।
यह हालत हो गई आपकी आज?
नहीं नहीं रोहित जी, आप यही आप कह रहे हैं ना, ये
देख तो सब रहे। एक सेकंड आतिशी, एक सेकंड
रोहित जी,
जब पुलिस कार्रवाई
प्लीज,
इस देश को
करेगी तो
के के
जलाने
यही होगा,
वो कह रहे हैं वो कह रहे हैं कि
के अंदर ये शाम में
एक सेकंड, के के जी वेद जी,
ये यही यही
शाम
पुलिस वाले पत्थर
होगा।
जो कहना चाहिए पूरा
मार रहे थे, पुलिस वाले गोली
जामिया के अंदर जब पुलिस
समाज होता
मारते
कार्रवाई
है और ये
गोली
करती है तो
सब
मारते तो क्या होता,
गुंडी
होता है, इसके अंदर
ये कह रहे हैं
गुंडे हो जाते हैं वो।
एक
पत्थर मार रहे थे
वो सब लोग
सेकंड रुकिए ना,
पुलिस वाले।
जिम्मेदार है।
सब एक साथ बोलेंगे तो कैसे चलेगा? मैं पूछ रहा हूं ना सवाल।
नहीं, वो कह रहे हैं पत्थर मार रहे थे, अरे गोली मारते तो क्या होता।
आतिशी एक सेकंड प्लीज, प्लीज आतिशी, क्या पोशाक देख के, कपड़े देख के ताहिर पर एफ I R हुई है?
रोहित जी
आम आदमी पार्टी ऐसा मानती है?
हमने देखा है ना दंगाइयों कैसे इशारा कर रहे।
अरे रुक तो जाओ यार, आप रुक तो जाओ ना प्लीज।
देखिए, हमारा ये कहना है कि कोई भी, रोहित जी
वो बोल रही है ना मैडम, उनकी पार्टी का सवाल है, वो जवाब दे देंगी। आप पहले प्रवक्ता बन जाओ उनकी पार्टी के। आतिशी जी बोलिए।
रोहित जी रोहित जी हमारा ये मानना है कि कोई भी व्यक्ति अगर दंगा भड़का रहा है, कोई भी व्यक्ति अगर हिंसा कर रहा है, चाहे वो आम आदमी पार्टी का हो, बीजेपी का हो, कांग्रेस का हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुसलमान हो, सबके खिलाफ एक्शन होना चाहिए। लॉ एंड ऑर्डर हर इंसान के लिए बराबर है, जैसे हिंसा हर इंसान के लिए बराबर है। जो ये बयालीस मौतें हुई हैं, गोली ये नहीं देखती है कि वो हिंदू पे चल रही है, मुसलमान पे चल रही है, सिख पर चल रही है, ईसाई पर चल रही है। आज अगर आप मृत लोगों के जो नाम आए हैं उसमें अगर मुश्ताक अहमद है तो उसमें राहुल सोलंकी भी है। अगर सैकड़ों लोग जो घायल हुए हैं उसमें हिंदू हैं तो मुसलमान भी हैं। जब दंगे होते हैं तो हर इंसान मारा जाता है, किसी धर्म या किसी पार्टी का कोई व्यक्ति नहीं मारा जाता।
ये भी पूछ लीजिए कि सदन के अंदर में केजरीवाल जी ने बाकायदा बताया है,
और कोई भी हो, किसी भी पार्टी का, किसी भी धर्म का, अगर कोई दंगे भड़काता है,
एक सेकंड ना, भाटिया जी, भाटिया जी इंतजार कर रहे हैं,
नहीं इनसे
अगर कोई
वेद जी
पूछिए ना,
दंगे में
इंतजार कर रहे हैं।
हवाई मारल ले रही है ये।
हिंसा का भागीदारी लेता है
आप लोग चौबीस घंटे लड़ते हैं,
ये पूछिए कि सदन के
तो उस पर जरूर
आप
अंदर
एक्शन होना चाहिए।
लोग चौबीस घंटे
केजरीवाल जी
हम तो खुद कह रहे
लड़ते
हिंदू और
हैं, हम तो
हैं।
मुस्लिम कैसे बांट रहे थे?
खुद ये कह रहे हैं कि पुलिस को तुरंत एक्शन लेना
आपको
जो लोग
चाहिए था।
एक सेकंड, मुझे मुझे एक चीज, मैं मैं एक चीज जानना चाहता हूं, मैं एक चीज जानना चाहता हूं, मैं एक चीज जानना चाहता हूं, आप लोग एक दूसरे को नीचा दिखा के पॉलिटिकल स्कोर करके घर जाना चाहते हैं या फिर एक ये संदेश देकर कि दिल्ली को वापस जिंदा करने में हम दोनों साथ साथ खड़े हुए हैं?
दंगे में दंगे में जिनके शहीद हुए या जो भी जिनकी हत्याएं हुई है, उसको हिंदू मुसलमान में किसने बांटा है सदन के अंदर?
बात तय कर लीजिए।
ये नहीं, ये तो पूछिए।
आप एक दूसरे के कॉलर पकड़ के घर जाके अपनी पीठ थपथपाना चाहते हैं या दिल्ली को यह संदेश देके जाना चाहते हैं कि चाहे हम अलग अलग राजनीतिक पार्टी हो, दिल्ली को दोबारा खड़े करने के लिए हम एक साथ भी खड़े हो सकते हैं।
बिल्कुल
इतने गए गुजरे नहीं है कि राजनीति करने के लिए यह हालत तक आ जाए कि चालीस लोगों की मौत पर भी शर्मिंदगी ना हो हमें। इतना तो तय कीजिए आपस में कम से कम आज।
बिल्कुल रोहित जी, ये बिल्कुल शांति और व्यवस्था की बात है, लेकिन हाई मॉरल लेकर जब बात करते हैं ये बैठ के, और इनके जो इनकी जो वहां करतूतें जो अलग होती हैं, तो इनको आईना दिखाना ही पड़ेगा लोगों
के के जी सुनिए मेरी बात, के के जी दो चीजें
आपका तो कोई
को।
हैं, आईना
ये भी जानना
मॉरल ही नहीं है,
दिखा,
चाहिए कि
आपका
आईना दिखा तब
कौन हिंदू
तो लो से लो भी मॉरल
एक सेकेंड,
मुसलमान कर रहा है इसको।
नहीं है।
आईना दिखा, एफ आई आर हुआ, उन्होंने अपने आदमी को पार्टी से सस्पेंड किया, आपने अपने आदमी पर क्या कार्रवाई की?
आप हाई मॉरल की बात कर रहे हैं, आपका तो कोई मॉरल ही नहीं है। शर्मा जी, आपका कोई मॉरल नहीं है।
अरुण भाटिया जी मैं आपके पास आ रहा हूं, एक सेकेंड
कोर्ट में है, बाकायदा आने दीजिए।
हमें तो
हमारे
सर, एक सेकेंड।
बोलने ही नहीं देना,
उससे किसी ने नहीं किया है हिंसा
अरुण भाटिया जी,
चुप बैठा रहता हूँ।
वहां पर, वहां हमारे यहां कोई tahir hussain नहीं था।
अरुण भाटिया जी मेरी आवाज अगर आप तक आ रही है, आप रुक जाइए प्लीज। अरुण भाटिया जी मेरी आवाज आ रही है आप तक? अरुण भाटिया जी मेरी आवाज आप तक आ रही है?
हाँ जी साहब, आ रही है,
अरुण भाटिया जी मेरा सवाल यह है, एक पूर्व अधिकारी होने के नाते आप जब पूरे दिल्ली के इस घटनाक्रम को देखते हैं, आप किसको जिम्मेदार पाते हैं?
अभी नहीं आ रही। जी हाँ आ रही है। हाँ
क्या लगता है आपको किसने अपने धर्म का पालन नहीं किया?
हाँ, बहुत अच्छा सवाल है साहब। ये आज एक पार्टी दूसरे को कह रही है, तीसरी पार्टी चौथे को कह रही है, इसको पकड़ो, इस पर एफ I R डालो, तुम पहले आए थे हम बाद में आए। ये एक हिस्सा है, एक भाग ये है, इसको अलग कर दीजिए, हटा दीजिए दो मिनट के लिए। ये इस देश में घड़ी घड़ी क्यों होता है? गुजरात राइट्स में इस तरह हुआ नाइनटीन एटी फोर, दिल्ली में मैं था इस तरह हुआ, नाइनटीन नाइंटी टू बॉम्बे में इस तरह हुआ, और आज इधर ये हो रहा है। पुलिस शहर को चार घंटे के लिए गुंडों के हाथ में दे देती है। We surrender the city, city को हम सरेंडर कर देते हैं, भैया हमें चार घंटे चाहिए, एक दिन दो दिन तक लोग, पुलिस नहीं आती, आर्मी नहीं आती तो ठीक है, ये चार घंटे में अपना काम खत्म कर देते हैं और गायब हो जाते हैं। तो इस परिस्थिति में रिस्पॉन्सिबिलिटी किस पर डाली जाए? एक आदमी पर, और वो भी भाग गया है, उसका नाम है अमूल्य पटनायक। कमिश्नर एक इन कॉर्पोरेशन टाउन कमिश्नर को डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट्स के पावर्स हैं, सेक्शन एक सौ चौवालीस का शूट ऑन साइट ऑर्डर, तो बड़ी आसानी से दिखाया जाता है, दिखा सकते हैं कि इसने कैसे अपनी फोर्स को डिप्लॉय किया, और जारी अगर कम है तो इसने गवर्नर से क्यों नहीं मांगा कि भाई हमें आर्मी को लाने दो। ये किसके इशारे पर चल रहा था? तो यहां जो बीजेपी के मेंबर बैठे हैं भाषण दे रहे हैं, और जो आम आदमी पार्टी, मैं आम आदमी पार्टी का नहीं हूं, आम आदमी पार्टी की लेडी जो आपके सामने दस दफे सवाल रख रही हैं, उसको छोड़ के आप कुछ और कर रहे हैं, कोई कविता कर रहा है। आप बोलिए कि जिसको हम पैसा देते हैं, जिसका मैंडेट है, जिसकी ड्यूटी है कि भैया दंगा बचाएं, और बहुत सिंपल है, दस पुलिसमैन विद राइफल्स वो दो हज़ार का मॉब को रोक सकती हैं। मैंने दे, देखा है डिस्ट्रिक्ट में, मैंने किया है। लेकिन जब पुलिस का हाथ रोक दिया जाता है किसी राजकरण की वजह से, वो क्राइम है। बुलाओ अमूल्य पटनायक को, केस करो उसको, वो मुंह खोलेगा, ये सब डिबेट्स बंद हो जाएंगे। किसने उसको बोला चुप रहो, क्यों नहीं बुलाया आर्मी? और घड़ी घड़ी क्यों होता है? हम समझते थे कि बीजेपी और और पार्टी में फर्क है, एक बूंद एक बूंद भी फर्क नहीं है। जिस तरीके से ये बीजेपी रिप्रेजेंटेटिव बात कर रहे हैं, हमें शर्म आती है कि
ठीक है,
नहीं नहीं, तो आपने क्या ये
आपके हाथों में हमने ये देश दिया है।
एक सेकंड,
फाइनल कर लिया?
Who is to
मुझे
पहले पहले
protect Delhi?
एक बताइए,
The police
अरे
magistrate बैठाया क्या आपने रोहित जी?
force. और उसके कंधे पर आप हाथ रखते हैं।
मजिस्ट्रेट बैठाए भाटिया जी को आप ये ये तय करके ये बता रहे हैं किसको किसने परमिशन दिया है,
अरे रुक तो जाइए, एक एक सेकंड एक सेकंड, नहीं नहीं एक
अरे हाँ
इनको जानकारी है?
सेकंड भाटिया
हाँ
मैं चुनौती
जी, भाटिया जी,
हाँ, आप कौन है?
देता हूं आइए कोर्ट में,
अरे आप कौन है?
अच्छा एक सेकंड, अरे रुक तो जाइए
आइए आप कोर्ट में चलिए, आप दीजिए अभी गवाही इस बात की।
आ, आप कौन है? आप कौन है? अरे आप कौन है?
आप कौन है?
मैं एक सेकंड
क्या कुछ भी बोल रहे क्या आप बैठ के टीवी
आप कौन है?
मैं एक सेकंड एक बात कह रहा
में?
आप कौन है?
हूं ना, एक सेकंड एक
आप कौन है बोलने
आप कुछ भी
सेकंड एक सेकंड एक सेकंड,
वाले?
टीवी में बैठ के बोल देंगे क्या?
इस आदमी के कंधे पर, इस हाथ, इस आदमी के कंधे पर आपका हाथ है।
अरे आप पूर्व रिटायर्ड अधिकारी हैं तो इसका मतलब आप कुछ भी बोलेंगे?
आप प्रोटेक्ट कर रहे हैं, पुलिस को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि पुलिस आपके इशारे पर चलती है।
आपको पता है किसने रोका है, क्या किया है?
ये मैं बोल, आप कुछ बोल रहे हैं, मैं सही बोल रहा हूं।
आप अपने मन से किसी पर भी आरोप लगा देंगे। आपके पास क्या तथ्य है?
अरे आप ठीक से बोलिए,
रोहित जी से पूछे इनके पास क्या
अच्छा एक सेकंड, मैं
सवाल का जवाब
तथ्य है।
एक सवाल पूछ रहा हूं ना आप दोनों से पूछ रहा हूं।
दीजिए। अरे आप यस, अरे आप क्या करते हैं?
भाटिया जी एक सेकंड, भाटिया जी भाटिया जी
अरे आप कौन हैं?
मैं कुछ भी जाके
भाटिया जी
आप किसकी
बोल रहे हैं अपना।
भाटिया जी एक सेकंड, भाटिया जी एक सेकंड ना, के के शर्मा के के शर्मा एक सेकंड, वो अपना व्यू पॉइंट रख रहे हैं।
तरफ से बात कर रहे हैं? आप कौन हैं? हाँ, किस? अरे आप कुछ बोल रहे हैं मुद्दा छोड़ के।
जैसे आपने फैसला सुना दिया कि विपक्ष जिम्मेदार है, उन्होंने फैसला सुना
और जो जो ऑफिसर
मैंने
दिया
काम नहीं करता
नहीं
कि आप जिम्मेदार हैं।
है,
फैसला सुनाया है।
अब जरा वेदभूषण जी को बोलने दीजिए ना, सवाल दिल्ली पुलिस पर उठ रहा है, वो जवाब दे देंगे,
शहर को जलने देता है, उसको आप सुरक्षितता देते हैं।
नहीं नहीं, उन्होंने उन्होंने पॉलिटिकल आरोप लगाने की बात की है।
वो है ना। वेद जी वेद जी वेद जी, क्या
रोहित जी,
हाँ, इतना क्यों भड़क जाते हैं?
दिल्ली पुलिस के कमिश्नर जिम्मेदार नहीं है जो हालात
पुलिस का नाम दिया
रोहित जी,
हुए, जो सवाल अरुण भाटिया उठा रहे हैं?
तो भड़क जाते हैं।
यस मैं आपको जवाब देता हूं।
बोलिए।
भाटिया जी थोड़ा सुन लीजिए आप थोड़ा, आप तो पुराने आई ए एस ऑफिसर हैं, आपका बड़ा तजुर्बा बोलता है आपके साथ में। दिल्ली पुलिस के एक जवान की शहीद हो गई, जिंदगी चली गई। दो I P S officer serious condition के अंदर हॉस्पिटलाइज्ड हैं, दस पुलिस वालों को सीरियस इंजरी होती है। भाटिया जी आप मुझे बताइए कि क्या पहले दिन पुलिस गोली चला देती और दस आदमी मर जाते, क्या आप पुलिस को सपोर्ट करते? ये जो चैनल पर बैठे हुए बड़े बड़ी बातें करते हैं, जो मैडम बैठी हुई है आम आदमी पार्टी, सबसे पहले पुलिस को यही लोग कटघरे में खड़े कर करते, एन जी ओ खड़े हो जाते, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट सड़क पे आ जाते कि पुलिस की गोली से एक आदमी मर गया, दस आदमी मर जाते।
सर अगर पुलिस अगर पुलिस पुलिस नाकाम थी, आप सी आर पी एफ को बुलाते ना,
अरे आप अभी तो जेडी साहब बोल रहे थे पत्थर चलाए,
अच्छा भैया, आप
आप आर्मी को
अरे
दूसरे को भी बोलने दो
बुलाते।
पत्थर चलाने पे
ना। अरे भाई ठीक है, अपनी
अगर पुलिस से सिचुएशन
उनको ऐतराज है कि
गाड़ी चल,
नहीं संभल रही थी,
पुलिस वाले पत्थर से
अरे अपनी
तीन
अपने आप को डिफेंड कर
रेलगाड़ी,
दिन तक नहीं संभल रही थी, तो सी
रहे थे। अरे मैडम रुकिए आप
अपनी
आर पी एफ को क्यों नहीं
थोड़ा, आप
रेलगाड़ी,
बुलाया,
बहुत अच्छा, बिंदी बहुत
अपनी
आर्मी को क्यों नहीं बुलाया?
अच्छी लग रही है आपकी, बिंदी बहुत अच्छी है, थोड़ी दूसरे की भी सुन
रेलगाड़ी बंद करो,
वेद जी, इस तरह की टीका टिप्पणी नहीं चलेगी, इस तरह की
लिया करिए। हाँ नहीं करेंगे आप चुप
अपनी
टीका टिप्पणी
रहिए, आप इनको चुप
एक्सप्रेस ट्रेन
नहीं चलेगी,
कीजिए, आप इनको पता है इन,
बंद करो और सुनो।
ये गलत बात है। इस तरह आप निजी टिप्पणी नहीं कर सकते इस तरीके से किसी महिला पर।
इन, इन, इनकी पा, इन, मैं इन, ठीक है, इनकी पार्टी में बयालीस आदमी ऐसे हैं एम एल ए जिनके खिलाफ क्रिमिनल केस रजिस्टर है। पूछो मैडम से, इनकी पार्टी में नहीं है क्रिमिनल आदमी, ये दूसरे पे उंगली उठा रही है पुलिस।
तो दिल्ली पुलिस ने पकड़े क्यों नहीं है?
अरे पुलिस वाले मर जाए क्या दस
आप ये बताइए
दिल्ली पुलिस पकड़ती क्यों नहीं है?
मतलब, अरे
टाइम की बात
ना, आपकी पुलिस अगर संभाल
पकड़ेगी ना इन्वेस्टिगेट।
दिल्ली पुलिस पकड़ती क्यों नहीं है?
नहीं पा रही थी परिस्थिति को, तो उन्होंने
सरदाना जी,
अब क्रिमिनल केस है तो उठा
सी आर पी एफ को क्यों
अरे रुकिए आप मैडम,
के डाले ना अंदर।
नहीं बुलाया,
रुकिए आप मैडम, चुप कराइए।
मैं एक चीज आप लोगों को
बताइए ना।
अरे मैडम आपको नहीं
बता रहा हूं, एक सेकंड रुकिए
अगर
पता पुलिस के बारे में, आपको ए बी सी डी नहीं पता पुलिस के बारे में।
वेद जी, रुकिए, आतिशी रुकिए, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड। आप लोगों को एक बात आज ध्यान से सुननी चाहिए।
सर आपने सी आर पी एफ को क्यों नहीं बुलाया?
आतिशी, एक बात आपको भी सुननी चाहिए। हमारे साथ इस वक्त फोन लाइन पर जो दिल्ली पुलिस के हेड कांस्टेबल रतनलाल शहीद हो गए हैं, उनकी पत्नी इस समय हमारे साथ फोन लाइन पर है। हम उनसे एक दो सवाल करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो आप आज तक पर लाइव हैं और आपके घर में जो त्रासदी हुई है, ये पूरा देश उस दुख में आपके साथ है, लेकिन आज आप क्या कहना चाहती हैं?
हाँ।
पूरा देश आपको सुन रहा है, सरकार भी आपको सुन रही है, सारी राजनीतिक पार्टियां जिनको आप टीवी पर देख रहे होंगे बयानबाजी करते हुए, वो भी आपको सुन रहे हैं।
बोलूं सर?
जी बोलिए।
जय हिंद सर। जिस तरह मेरे पति को शहादत मिली है ना, उस चीज पर तो मुझे बहुत गर्व है, लेकिन मुझे सरकार से बस ये निवेदन है, जिन लोगों की वजह से मेरे पति की शहादत मिली उन्हें जल्द से जल्द फांसी की सजा मिलनी चाहिए। बस सरकार से यही विनती है मेरी कि मेरे पति के जिस वजह से ये सब मेरा संसार उड़ा है, उसके वजह उनको जल्दी से जल्दी सजा मिलनी चाहिए, वो भी फांसी की, और कुछ नहीं। मुझे यही रिक्वेस्ट सारी जनता से, राजनीतिक नेताओं से, सबसे यही विनती करनी थी।
आपको सरकार से उनकी निधन के बाद कोई संदेश आया? किसी ने आके सांत्वना दी, किसी ने आके बात करने की कोशिश की?
अब अभी मुझसे वो दिल्ली के बड़े अफसर मिलके गए हैं, उन्होंने मुझे बस चेक दे के गए हैं जो उनको दिल्ली पुलिस की तरफ से देने चाहिए थे, वो चेक अभी दे के गए हैं वो मुझे।
जी जी जी।
और उन्होंने मुझे आश्वासन दिया है कि वो मेरे बच्चों के लिए एक करोड़ रुपए का वो देंगे, और जो गवर्नमेंट की तरफ से मुझे मिलेगा।
जी।
और उसके अलावा आ, मेरे बच, मेरे तीनों बच्चों में से एक को गवर्नमेंट जॉब, और मैं भी सक्सेसफुल हूँ, तो मेरे को टीचिंग में जॉब चाहिए थी, तो वो सर ने मुझे उस चीज़ का आश्वासन दिया है सरकार ने।
जी। सब राजनीतिक पार्टियों के नेता आपके पति का नाम लेकर उनके जाने के बाद उनके कंधे पर रखकर बंदूक चला रहे हैं।
ये जो
पता नहीं मुझे आप टीवी देख पाई हैं कि नहीं पिछले एक दो दिन में। अगर आपने देखा या आपको पता लगा किसी राजनीतिक पार्टी ने बयान दिया, कोई नेता आया आपके पास अभी तक?
मैं नहीं देख पाई। नहीं, मैं मनोज तिवारी से मिली थी ट्वेंटी फोर को ही, वो आए थे, तो केजरीवाल भी आने का था, पर रश इतना था कि वो आ नहीं सके मेरे घर पे, पर मनोज तिवारी जी आए थे, तो उन्होंने मुझे आश्वासन दिया है बस इन्हीं चीज का कि सरकार आपका पूरा सपोर्ट करेगी, जो उन जो जो उनसे हो सकेगा वो सब कुछ करेंगी।
जी जी जी। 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 जी।
मेरे बच्चों की जो सिक्योरिटी है, उनका फ्यूचर है, उन सभी के लिए मुझे आश्वासन दे के गए हैं। अब बस मैं यही चाहती हूँ कि मेरे पति तो शहीद हो गए, मेरे बच्चे
जी।
का फ्यूचर सेफ होना चाहिए। अनाथ हो जाएंगे तो कैसे जीऊंगी मैं? मैं अकेली हूँ, मैं तीन तीन बच्चों को कैसे संभालूंगी? हमारे तो करने वाले बस मेरे हस्बैंड ही थे।
जी धन्यवाद आपका,
तो बस मैं सर
काटे ना पूनम, पूनम मैंने आपका नंबर शेयर किया था, आज तक को शेयर किया था।
धन्यवाद आपका। आज
यदि आप मुझे सुन पा रही हैं तो दिल्ली पुलिस परसों एक तारीख को शहीदी पार्क के अंदर दो बजे उनको श्रद्धांजलि देगी। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, यदि सीकर राजस्थान से आप दिल्ली आ सकें तो हम आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करेंगे। हम आपके पति के साथ हैं, आपके परिवार के साथ हैं, दिल्ली पुलिस आपके साथ है, हमेशा रहेगी। हम आपके बच्चे की, आपकी तरफ हमेशा आपके साथ रहेंगे, परिवार के साथ।
वेद जी, वेद जी, वेद जी, मैं आपकी भावनाओं का सम्मान करता हूं। आप उनसे बात कर रहे थे, उन्होंने भी पूरे देश के सामने अपनी बात रखी, सब नेताओं ने भी उनकी बात सुनी और देश के लोग भी सुन रहे हैं। लेकिन आपने उनकी बातें सुनी, बच्चों की पढ़ाई और पैर पे खड़े होने के अलावा वो कह रही है मेरे पति को सबसे बड़ी श्रद्धांजलि होगी अगर उनके हत्यारों को पकड़ा जा सके। और यहां जब tahir hussain की छत पे सारी मीडिया पहुंच जाती है, पूरी फॉरेंसिक जांच मीडिया टीवी चैनल्स कैमरों के लगा के कर लेते हैं, उसके बाद देर शाम को पुलिस पहुंचती है ताला लगाने के लिए, और पुलिस के अफसरों को पता नहीं है कि वो किसके घर आए और ये आदमी कौन है या इसके घर क्यों आना पड़ा उनको ताला लगाने के लिए। यह हालत है।
देखिए देखिए वहां पर इन्वेस्टिगेशन, मैं आपको एक चीज बताता हूं, आप पुलिस की बात थोड़ा सा एक मिनट का टाइम मुझे दे दें तो तमाम चैनल को मैं क्लियर कर देता हूं। पुलिस के ऊपर सवाल करना बहुत आसान काम है। रोहित जी, रोहित जी यदि आपके इस, इस कंट्रोल रूम के अंदर पचास फोन और पचास फोन एक साथ बज उठे तो शायद एक फोन अटेंड नहीं कर पाओगे। तीन हजार कॉल, तीन हजार call at a time आई हैं। पुलिस के लिए उन कॉल को अटेंड करना, रेस्पॉन्ड करना कितना मुश्किल है, ये एक पुलिस वाला जान सकता है जो पुलिस में नौकरी कर चुका है।
नहीं नहीं, ये सब ये सब ये सब ये सब ठीक नहीं है। नहीं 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 नहीं,
वेद जी,
भाटिया साहब कुछ भी कह सकते हैं,
फोन अटेंड करने
वेद जी पुलिस तो इसीलिए होती है ना,
भाटिया साहब पुलिस में नौकरी नहीं की
का सवाल नहीं है,
पुलिस
है, भाटिया साहब I A
फोन
इसीलिए होती है ना,
I A S अफसर रहे, बड़े सीनियर पोजीशन पर रहे,
attend करने का सवाल नहीं है।
पुलिस तो इसीलिए होती है ना,
जो फोर्स
उनको
आप तो
आपके पास है,
अरे तीन
अधिकारी रहे पुलिस के।
आपने कहाँ कहाँ रखा है, डिप्लॉय कैसे किया है, फोन आंसर का सवाल नहीं है।
हजार कॉल आ रखी है भाटिया जी, उनको, रोहित जी, उनको समझना, उन पर रिएक्ट करना, लीगल एक्शन लेना आसान काम नहीं।
बड़ी बात को छोटी, ये अलग आप आप गलत इंफॉर्मेशन दे रहे हैं।
टीवी पे बैठ के मैं भी बहुत अच्छी अच्छी बात कर सकता हूं, बड़ी बड़ी मॉरल की बातें कर सकता हूं, बड़े बड़े लेसन दे सकता हूं, पर इस फील्ड में काम करना
आप बिल्कुल गलत इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, बिल्कुल
नहीं,
कितना मुश्किल होता है ये केवल पुलिस वाला जान सकता है।
दिशा भूल कर रहे हैं, गलत
तो
अच्छा,
इंफॉर्मेशन दे रहे हैं,
कहने को आप कुछ भी कह सकते हैं, पुलिस को कंडम
तो पुलिस ने आपके हिसाब से
गलत
पुलिस को कंडम
बिल्कुल ठीक काम किया,
गलत, बिल्कुल गलत
कर सकते हैं। पुलिस
आपके हिसाब से
है।
अरे पुलिस क्या करेगी?
पुलिस की ऐसी
पुलिस ने बिल्कुल ठीक काम किया,
पुलिस पुलिस ने इतना आपको कॉम्प्लीमेंट करना चाहिए, कितना पेशेंस का, धैर्य का
सिफारिश क्यों, इतनी सिफारिश, पुलिस की इतनी सिफारिश क्यों?
ठीक है,
इस्तेमाल किया पुलिस ने। पहले दिन गोली चला देती
बिल्कुल गलत है, बिल्कुल
ओके।
तो आप क्या
गलत है।
भाटिया जी,
पुलिस को सपोर्ट करते?
आप बिल्कुल गलत
भाटिया जी कुछ कह रहे हैं, भाटिया जी कुछ कह रहे हैं,
हैदराबाद के अंदर पुलिस वालों ने
बोल रहे हैं।
अच्छा ठीक है,
पुलिस, आपका हाथ पुलिस
चार आदमियों को गोली से मार दिया, रेपिस्ट को।
ओके
के कंधे पर है, वो आपके
लोग सवाल पैदा कर रहे हैं,
ओके,
इशारे पर चलते हैं।
ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट खड़े हो गए, एन जी ओ
हम लोगों को प्रोटेक्ट नहीं
अच्छा ठीक है, ठीक
आ गई हैं, कोर्ट में चले गए।
कर पाते और शहर को जलने
है, ओके। अब वो अब सुन ले उनको क्या बोल रहे हैं,
हाँ भाटिया जी बोलिए, आपका तजुर्बा बहुत ज्यादा बोलता है,
देते हैं। इसलिए पुलिस के बारे में अगर कुछ भी बोला आप भड़क जाते हैं।
एक सेकेंड,
पुलिस का नाम लिया तो आप गुस्से हो जाते हैं, आप भड़क जाते हैं। फोन लेने का सवाल नहीं है।
आपको पुलिस के बारे में कुछ नहीं पता, ठीक है, आप आई ए एस अफसर रहे होंगे, बहुत बड़े अफसर रहे होंगे, ग्राउंड की रियलिटीज भाटिया जी आपको नहीं पता।
पुलिस फोर्स को कहां कहां डिप्लॉय किया, कैसे डिप्लॉय किया, कितना टाइम लगाया, वो है।
आई ए एस अफसर मुझे पता है किस तरह से काम
रोहित जी,
और वो सिद्ध कर
अच्छा
करते हैं
क्या।
ठीक है ना, ओके।
रोहित
अब यहां
हिंदुस्तान के अंदर, बड़ी
जी मैं एक चीज कहना
आई ए एस,
बड़ी गाड़ियों में
चाहूंगी।
अरे
पुलिस,
रहना, बड़े बड़े कोठियों में रहना।
ग्राउंड में आप आइए ना, आप भी आप ग्राउंड पे आइए, आप भी आइए ना ग्राउंड पे।
प्रशासनिक सेवा, लॉ एंड ऑर्डर एजेंसी, इस तरह का टकराव मत दिखाइए। पहले राजनीतिक पार्टियां लड़ रही हैं, लोग वो देख के शर्मिंदा शर्मिंदा हैं पहले से।
हाँ, आपने तो कभी आपने तो कभी काम ही नहीं किया है।
अब आप लोग अफसरशाही की टकराव भी दिखाइए यहां बैठकर। अभी जरा एक सेकंड, इस इस पूरी परिस्थिति में
आप इतना क्यों, आप पुलिस का नाम लेते इतना क्यों भड़कते हैं, आप नाराज
भाटिया जी, भाटिया जी, भाटिया
अरे भड़के नहीं भाटिया जी, आप
क्यों होते हैं?
जी, एक
पुलिस की बातें ना करो
जब पुलिस के
सेकंड, वेद जी,
ना, आप आई ए
बारे में कुछ
वेद जी लड़ना
एस अफसर हो,
बोला जाते हैं,
तो ठीक नहीं होता है।
बड़ी बड़ी बातें करो जो
आप नाराज क्यों होते हैं,
वेद जी, वेद
करनी चाहिए आपको।
क्यों भड़क जाते हैं?
जी, वेद जी, झगड़े से कुछ हासिल नहीं होता।
जी जी
एक सेकंड, मैं एक चीज आप लोगों को दिखाना चाहता हूं। जिस समय हम लोग यहां बैठकर यह चर्चा कर रहे हैं और राजनीतिक पार्टियों में से कुछ ये भी दावा कर रही है कि सी ए ए हटा लो तो ये सब कुछ ठीक हो जाएगा, सरकार अभी भी सी ए ए को लेकर अपने स्टैंड पर कायम है।
हाँ चलो, आप आप भी आए हो, बड़ी बड़ी बातें तो आप भी कर रहे हैं।
और गृह मंत्री amit shah ने आज उड़ीसा में एक कार्यक्रम में कुछ बड़ी बातें कही हैं, जरा वो सुनवाते हैं, फिर आतिशी, के के शर्मा और अमीर हैदर जैदी अपनी बात रखेंगे। फटाफट सुनते हैं amit shah ने क्या कहा।
ये विपक्ष के लोग भ्रांति फैला रहे, लोगों को उकसा रहे, दंगे करा रहे हैं। सी ए ए के माध्यम से किसी की नागरिकता नहीं जाने वाली। विशेषकर माइनॉरिटी और मुसलमान भाइयों बहनों को मैं आश्वस्त करना चाहता हूं, एक की भी नागरिकता नहीं जानी है। जो प्रताड़ित हुए हैं उनको नागरिकता देने का सवाल है। वो हमारे भाई है, हमारे बहन है। सी ए ए के कौन से क्लॉज के अंदर, कौन सी धारा के अंदर नागरिकता लेने का प्रावधान है? कहीं पर नहीं है। इस झूठ को देश की जनता ने जानना चाहिए।
सुना अमीर हैदर जैदी आपके बारे में कह रहे हैं क्या?
जी नहीं, प्रताड़ितों को नागरिकता देने का काम तो पहले से ही, कानून तो पहले से ही था, फिर ये कानून क्यों लाए? क्यों सीआर कहना चाहिए, उसकी खाल ओढ़ के बीच में जा रहे हैं? अगर जनता के भ्रमित हो रही है तो आगे बताएं, संवाद कायम करें, आंदोलनकारियों से बात करें, या फिर दंगा भड़काएंगे, या कपिल शर्मा को उतारेंगे, या अनुराग ठाकुर आके कहेगा गोली मारो।
जैदी साहब बयालीस आदमी मर गए, आपका टेप रिकॉर्डर वहीं का वहीं अटका है।
ये सब इन्होंने किया है। भाटिया जी सही कह रहे थे, अमूल्य पटनायक खामोश क्यों थे?
आप लोग तो यहां रामचरितमानस का पाठ करते थे ना बैठ के हर रोज, आप तो यहां बैठ के रामचरितमानस का पाठ कर रहे थे ना हर रोज, आपके बयान भी हैं रिकॉर्ड पर जो आप देते रहे टीवी पर बैठकर,
अरे साहब, भाटिया जी अमूल्य पटनायक क्यों? प्रधान सेवक भी खामोश थे, गृह मंत्री भी खामोश थे। ये तो जाके पब्लिक मीटिंग में बोलेंगे। जब दिल्ली चल रही थी, देश चल रहा था, ये खामोश थे। आज इनकी जुबान खुल गई।
जो आप करते थे ना हर रोज बैठकर कि मुसलमानों को मार्जिनलाइज कर देना चाहते हैं, मुसलमानों को बाहर निकाल देना चाहते हैं, मुसलमानों की नागरिकता छीन लेना चाहते हैं, मुसलमानों को डिटेंशन सेंटर में डाल देना चाहते हैं, वो भी भड़काऊ बयान होता है।
जी
वो कोई आप मार्गदर्शन नहीं कर रहे थे उनको स्वर्ग की सीढ़ी का, क्यों आप भी जानते थे कि आप झूठ बोल रहे हैं।
राउत जी, मैंने कभी यही नहीं कहा। मैंने ये कहा कि एन आर सी, सी ए ये गरीब विरोधी है, ये मजदूर विरोधी है, ये खेत खेत का ये खेत मजदूर विरोधी है, ये आदिवासी विरोधी है, ये दलित विरोधी है। मैं मुसलमानों की राजनीति नहीं करता हूं, मैं गरीबों की राजनीति करता हूं, मैं
ये कहां से विरोधी है, इसको भी तो बता
एक सेकेंड, ये आपने जो जो बातें कही हैं, जो आज आप कह रहे हैं जैदी साहब, जो बातें आप आज कह रहे हैं,
मजलूमों की बात करता हूं, मैं मुसलमानों की बात नहीं करता हूं। साहिब इस्तिताअत जो मुसलमान है वो भी अपनी नागरिकता का कागज कागज दे देगा, साहिब इस्तिताअत हिंदू भी दे देगा। जो गरीब हिंदू है या गरीब मुसलमान है वो नहीं दे सकता। वो हिंदू हो आदिवासी हो, खेत मजदूर हिंदू आदिवासी भी होते हैं, मुसलमान भी होते हैं, दलित भी होते हैं।
सुनिए ना, जो बातें आज आप कह रहे हैं ये तो एक सौ चौवालीस याचिकाओं में सुप्रीम कोर्ट पहुंची हुई है, तो फिर सड़क पे इतना तांडव क्यों मचाना?
ये सब कैसे साबित करेंगे? मुझे बताएंगे मंत्री जिनके घर जल गए, जिनके सारे कागज जल गए, वो कहां से सबूत देंगे, कहां से कागज लेके आएंगे?
ये कहकर कि हम सी ए ए का विरोध करते। आप अभी भी कागज नहीं दिखाएंगे पर अटके रहिए। बयालीस आदमी मर गए, आपके कागज नहीं दिखाएंगे कहलवाने के चक्कर में। इस बात का आपको कोई भी लिहाज नहीं, कोई शर्मिंदगी नहीं। आतिशी और के के शर्मा, समय खत्म हो गया।
मैंने इन
एक सेकंड, मैं आप दोनों के कमेंट लेना चाहता था, लेकिन आप दोनों राजनीतिक पार्टियों को, जो दिल्ली में सरकार चला रही है और जो केंद्र में सरकार चला रही है, उनको भी इस बात को समझना चाहिए कि बयालीस लोगों की जान के बाद, जाने के बाद उनके परिवारों को सांत्वना देने तो कम से कम एक साथ दिखना चाहिए आप लोगों को।
जी
एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप की राजनीति तो लगातार चलती रही है, आगे भी बहुत सारे मौके मिलेंगे। कम से कम जनता को यह तो लगे कि सरकार नाम की चीज होती है, और जब घर पे कोई उसके मर जाता है, दंगे का शिकार हो जाता है, तो सरकार उसके साथ खड़ी होती है। के के शर्मा, सवाल एक दूसरे पर लगातार उठाना बड़ा आसान है, लेकिन आपने उस महिला की बात सुनी, वो चाहती है उनके पति को इंसाफ तब मिलेगा जब उनके हत्यारे सलाखों के पीछे होंगे, उनको फांसी की सजा होगी, और वो तब होगा जब जांच होगी।
रोहित जी, रोहित जी, इसीलिए आपने ध्यान दिया होगा, प्रधानमंत्री जी ने, गृह मंत्री जी ने, हमारे एन एस ए डोभाल साहब, वो भी जमीन पे जाकर प्रधानमंत्री जी ने दो दो बार जनता से अपील की और हमने सख्ती से ये कहा है पुलिस से कि बिल्कुल वो इस पर किसी को न बख्शे और पूरी तरह से कार्रवाई हो और लोगों को न्याय मिले। और हमने जाकर नौटंकी राजघाट में बैठ के धरनेबाजी करके और केवल बयानबाजी करने की बात नहीं की हमने, इसलिए वहां पर बैठ के कि केवल आप वो कहें और सेना के बुला लीजिए, फलाना कर लीजिए, आपकी कोई जिम्मेदारी दिल्ली के विषय में नहीं है, केवल आप हाथ झाड़ के खड़े रहिए ये कह के कि साहब हमारे पास तो बस पुलिस नहीं है साहब, बाकी तो हम कुछ नहीं है।
क्या जिम्मेदारी देना चाहते हैं आप लोग?
तो मैं इसलिए कहना चाहता एक राजनीतिक एक राजनीतिक दल नहीं नहीं वो तो वो तो
आप आम आदमी पार्टी को क्या जिम्मेदारी देना चाहते हैं बताइए? वो कहते हैं पुलिस हमें दे दो, हम बेहतर करके दिखा देंगे कानून व्यवस्था। फिर क्या कीजिएगा, दे
वो तो जादू का डंडा दो, वो तो दो दिन,
नहीं, वो जादू का डंडा थोड़ी ना,
दीजिएगा पुलिस उनको,
वो तो दो दिन में कहते हैं,
आपका कोई आपकी कोई मॉरल वैल्यू नहीं बची है ना समाज में।
क्योंकि वो व्यवस्था नहीं है ना इस देश की।
वो तो कहते हैं दो दिन के लिए पुलिस दे दो, दो दिन में डंडा, जादू का डंडा।
फिर आप ये कहिए कि हमारी कोई वैल्यू नहीं रह गई है वहां पर, क्योंकि आप अंदर से फिर या तो ये स्वीकार लीजिए कि ये सारी हिंसा हम करवा रहे थे तो हम कैसे जाते दरवाजे पर उनके, और ये निकल भी रहा है, आम आदमी पार्टी की जितने भी अब सोर्सेज दिख रहे हैं अंदर से जब जांच हो रही है तो अब निकल रहे हैं कि किस तरह से इनके जो है एम एल ए और इनके जो कार्यकर्ता है, हाँ इनके कार्यकर्ता और एम एल ए किस किस तरह से इन्वेस्टिगेशन अभी चालू हुई है।
अभी एक एम एल ए और आने, अभी एक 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 एम एल ए साहब का नाम और आ रहा है, अभी आप इंतजार कीजिए, अभी तो इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई है शर्मा जी, अभी एक एम एल ए साहब का और
किसका नाम आ रहा बताइए ना,
हाँ मैं बता रहा हूं,
अब अभी नहीं
किसका नाम आ रहा बोलिए,
नहीं नहीं मैं हम
नहीं अभी नहीं, ऐसे नहीं,
सामने तो बोलिए।
तो नाम नहीं साहब, आप ये तो ये बोल रहे हैं, मैं ये कह रहा हूं अब अब जांच में अब जांच में बहुत सी चीजें निकलेंगी,
अभी नहीं आने दे, इंतजार कर लीजिए, आएगा आगे, आएगा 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 शर्मा जी, आएगा आएगा आएगा।
भाटिया जी कुछ कह रहे हैं, एक सेकंड भाटिया जी बोलिए।
बहुत सी चीजें निकलेंगी अभी तो,
अच्छा एक सेकंड भाटिया जी बोलिए,
सर सर मैं किसी को इंसल्ट करना अभी भड़काना नहीं चाहता। बहुत सिंपल एक सवाल है मेरा कि भैया भाजपा की गवर्नमेंट है, पुलिस उनके नीचे है, जब कभी पुलिस के बारे में कुछ कहा कि भाई ये ठीक नहीं किया, आर्मी को नहीं बुलाया, इंक्वायरी होनी चाहिए, ये वो, ये क्यों भड़क जाते हैं ये लोग? इतना नाराजगी क्यों चिल्लाने
क्योंकि आपने उसमें
एक सेकंड रोकिए।
आप
लगते हैं?
पॉलिटिकल
पुलिस
गलत बात
के के जी,
तुमने
हस्तक्षेप किया है,
के
क्या किया, तुम
बोलते हैं, आप पुलिस
के जी,
कभी ग्राउंड
को ऊपर उंगली उठाते
आपने किसी दूसरी
के के जी,
हैं,
बात बोला है, आप अभी
अब आप दो लोग,
कोई को, ए, अब बीच
गलत पलट रहे हैं।
भाई
में मत
हमेशा उंगली
दो लोग मिलके एक
बोलो,
उठाते हैं, हमेशा जब भी
आदमी के खिलाफ
बीच में मत
कहना चाहते हैं।
लगातार,
बोलो,
नहीं नहीं, गलत गलत बात
अरे तो लगातार मत बोलिए ना,
बीच में मत
बोलते हैं आप,
मैं कह रहा हूं एक एक
बोलो,
आप गलत बात बोलते हैं,
करके बोल लीजिए।
बीच में मत बोलो,
इन्होंने पॉलिटिकल उठाया था
आप बोल आप बोल रहे थे, वो सुनते रहे ना।
पुलिस के ऊपर जबरदस्ती गलत ढंग से
बीच में मत बोलो।
एक सेकंड वेद
देखो कैसे भड़क गए,
फिंगरिंग करते हैं आप पुलिस को।
जी, वेद जी एक सेकंड, एक सेकंड, आप बात एक सेकंड रुकिए।
देखो कैसे भड़क गए। बीच में मत बोलो, बीच में मत बोलिए,
मैंने
भाटिया जी, भाटिया जी
बीच में मत
पुलिस की बात नहीं की थी
एक एक
बोलो,
रोहित जी।
सेकंड, भाटिया जी, उनका आरोप यह है कि आप अपॉलिटिकल होने का दावा करके राजनीतिक बयान दे रहे हैं।
बीच में मत बोलो। कैसे भड़क जाते हैं देखिए।
उनका आरोप यह है आपके ऊपर कि आप बोलते हैं कि मैं किसी पार्टी का नहीं हूं, लेकिन बयान पॉलिटिकल देते हैं आप।
अच्छा, तो जवाब देता हूं, मैं जवाब देता हूं, नहीं मैं जवाब देता हूं। जवाब यह है कि चलो ठीक है, भाजपा को भी दोष नहीं देते, कांग्रेस को भी नहीं, आपको भी नहीं, इसलिए मैंने अमूल्य पटनायक का नाम लिया है कि ठीक है, अच्छा वो किसी के इशारे पर नहीं चल रहा था, मैं अपने शब्द वापस ले लेता हूं। उसने अपनी ड्यूटी क्यों नहीं कही, इस पर कोई भी जांच करने को तैयार नहीं है सरकार में से। अब मैं पार्टी का नाम नहीं ले रहा, सरकार तो है गवर्नमेंट में, दिल्ली में सरकार तो है, तो वो सरकार इस बात पे चौकसी क्यों नहीं करती? इसको कर दिया है ट्रांसफर, ट्रांसफर से यहां से फिसल गया, वो पनिशमेंट थोड़ी है। आम आदमी के मन में लगता है कि पनिशमेंट है, नहीं है, वो चार दिन घर में रहेगा फिर अच्छा पोस्ट पकड़ लेगा। इसके पास सब पावर्स हैं, यंत्रणा है, फोर्स है, तब भी ये हमें प्रोटेक्शन नहीं दे पाया। इस पर आप प्लीज चर्चा कीजिए, इस पर आप प्लीज उसको पकड़िए और ये जांच, इंक्वायर अगेंस्ट हिम। उसको आपने कुछ भी नहीं किया, उसको तो सस्पेंड करना चाहिए था।
मतलब ये जांच ना करें कि दंगा क्यों हुआ, कमिश्नर पर जांच बैठाएं,
और अगर हम जैसे लोग कुछ बोलते हैं तो आप बोलते हैं भाटिया पॉलिटिकल
एक सेकंड,
कमिश्नर पर जांच बैठाएं कि कमिश्नर
स्टेटमेंट दे रहा है। अरे
नहीं नहीं नहीं
की
गवर्नमेंट के खिलाफ तो हमारा
नहीं, वेद जी,
नालायकी क्या रही,
स्टेटमेंट है ही है,
वेद
कमिश्नर के ऊपर जांच
भाजपा वर्सेस
जी, वेद जी,
चाहते हैं आप।
गवर्नमेंट है,
वेद जी,
मतलब आप दंगों की जांच नहीं चाहते,
और आप पुलिस का समर्थन कर
वेद
आप
रहे हैं, पुलिस
जी, वेद
कमिश्नर पर जांच चाहते हैं, इसलिए
आपका नौकर है,
जी, गोल पोस्ट शिफ्ट मत कीजिए।
शक पैदा होता है, इसलिए शक
पुलिस आपका ही नौकर है ना।
भाटिया जी एक सेकंड,
पैदा होता है।
अरे भाई पुलिस
आप कमिश्नर की
वेद जी गोल पोस्ट शिफ्ट
तो आपका नौकर
जांच चाहते हैं,
मत कीजिए। वेद जी
है,
आप पुलिस की जांच चाहते हैं।
सवाल सुन लीजिए पहले,
रोहित जी पुलिस पर जांच
पुलिस तो आपका नौकर
आप उनको जवाब मत
चाहते हैं, वो
है, पुलिस तो आपका नौकर है,
दीजिए, मैं सवाल पूछ रहा हूं आपसे, मैं
कमिश्नर पर जांच चाहते हैं
हमारा नौकर थोड़ी है, आम आदमी
आपसे सवाल पूछ रहा हूं, उनको डायरेक्ट जवाब मत दीजिए।
जी।
पार्टी का नौकर थोड़ी है, पुलिस आपका नौकर है, पुलिस आपका नौकर है।
एक सेकंड भाटिया जी, अब रुक जाइए आप। भाटिया जी जो बात कह रहे हैं, आप उसको यह कह के शिफ्ट क्यों कर रहे हैं कि दंगों की जांच ना करें?
नहीं, वो कह रहे कमिश्नर की जांच कीजिए, कमिश्नर की जांच कीजिए, कमिश्नर की जांच कीजिए, दंगों की जांच करो, यस दंगों की जांच कीजिए।
एक सेकंड रुकिए ना, दंगों की जांच कीजिए, दंगों की जांच कीजिए, लेकिन पुलिस के रहते दंगा कैसे हो गया इसकी जांच नहीं होगी क्या?
दंगे तो चौरासी राइट, अरे पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन पहले भी किए, चौरासी राइट हुए, अयोध्या राइट हुए, क्या पुलिस ने इनकॉम्पिटेंट थी क्या?
उसके लिए आंख पर पट्टी बांध देंगे
आज भी पुलिस कॉम्पिटेंट है, पुलिस इन्वेस्टिगेशन नहीं, जिम्मेदारी है पुलिस बहुत ना उठा जिसको कोई नहीं उठे, पूरे पूरे उठे।
क्या? पुलिस पर सवाल नहीं उठे? तब पुलिस पर सवाल नहीं उठे? तब पुलिस पर सवाल नहीं उठे? नहीं उठे? अफसरों की जांच नहीं हुई क्या पहले?
आप याद कीजिए चौरासी राइट्स में, चौरासी राइट, अरे चौरासी राइट में तो कमीशन बैठा है, चौरासी राइट में कमीशन
ये अमृत पी के आते हैं क्या अफसर कि इन पर जांच नहीं हो सकती कभी?
Thank you sir, thank you
बैठा है, पुलिस की विफलताओं के लिए कमीशन
तो
sir.
बैठाया गया नहीं हो सकती है पर, पर
फिर यहां क्यों नहीं हो सकती जांच? तो फिर
नहीं नहीं, आप तो सुनने को
इन्वेस्टिगेशन, हाँ तो
यहां क्यों नहीं हो सकती जांच?
तैयार नहीं है,
कराओ जांच, बैठाओ कमीशन पर।
ये क्या के टाल क्यों रहे हैं कि दंगे की जांच करें या पुलिस की जांच करें?
आप कमीशन पुलिस के ऊपर, पुलिस के ऊपर क्यों उंगली उठा रहे हैं आप? जांच कराइए आप उसकी।
दंगों की जांच पुलिस को करनी है, पुलिस की जांच कोई और करेगा।
कमिश्नर के ऊपर सवाल उठा रहे हैं, कमिश्नर के ऊपर सवाल उठा रहे हैं,
आप जानते हैं इस बात को अच्छे से।
हाँ क्यों?
पुलिस के ऊपर सब जांच कीजिए। रोहित जी जांच के लिए मना नहीं है, जांच कीजिए, पूरी तरह कमीशन बैठाइए, पूरी इंक्वायरी कीजिए।
क्योंकि वो आपका नौकर है, क्योंकि वो आपका नौकर है,
मैं कहता हूं आप कमीशन बैठा के इंक्वायरी करा लीजिए, पर यह
क्योंकि वो आपका नौकर
अब एक सेकंड,
नहीं कि पुलिस को कटघरे में
है।
अब एक सेकंड, अब रुकिए।
खड़ा करना, हमेशा पुलिस पर सवाल करना, यह नहीं होगा।
अब यह सवाल सरकार का है, एक सेकंड रुक जाइए। यह सवाल अब सरकार का है, हमेशा पुलिस पर सवाल का मसला नहीं है।
आप तो एकदम भड़क जाते हैं, कुछ बोले पुलिस के बारे में तो इतना गुस्से
जिस दिन जिस दिन जामिया से वीडियो आए, हम ही लोग कह रहे थे ना यहां बैठकर कि अगर अंदर छुपेंगे लोग जाकर जो पथराव कर रहे हैं तो पुलिस कार्रवाई करेगी अंदर जाकर, तब आप उनको कैसे घेरेंगे? ये सवाल हम ही ने उठाया था।
बिल्कुल
उस दिन आपको यह नहीं लगा कि साहब पुलिस के पक्ष में कैसे खड़ा हुआ मीडिया।
नहीं, हमने
लेकिन आज सवाल यह है के के शर्मा जी, अगर एक सेकंड रुक जाइए ना सर, एक सेकंड, एक सेकंड, अगर के के शर्मा जी ये सवाल उठ रहा है कि पुलिस ने ढिलाई बरती है कई जगह पर, तो उसकी जांच तो होनी चाहिए ना, या उसको कवर अप किया जाता रहेगा?
मीडिया पे सवाल नहीं है रोहित, मीडिया पे सवाल है ही नहीं।
नहीं नहीं रोहित जी, बिल्कुल मैं आपकी बात से सहमत हूं और यदि ऐसा है तो निश्चित तौर से जांच भी होगी, जिम्मेदारियां भी तय होंगी, इसमें कोई दो मत नहीं है। लेकिन मैं एक बात और पूछना चाहता हूं कि जिस दिन जाकर जामिया के अंदर जब पुलिस कार्रवाई करती है तब यही लोग बैठ के ये कहते हैं कि पुलिस जो है गुंडा हो गई है, गुंडा हो गई है।
इनसे डरते हैं क्या आप? इन लोगों के कहे से कार्रवाई तय करते हैं
गुंडा गुंडा
और आज एक मिनट,
क्या आप?
बताते हैं पुलिस को।
आज जब उस यही उसने जब ना ना नहीं जब संयम बरत मैंने बरत कर, और कोशिश यही होती है कि पहले संयम ही बरता बरता जाए ताकि कोई कार्रवाई
इन लोगों से डरते हैं आप? पुलिस ये सोच के डरती है क्या ह्यूमन राइट्स वाले कुछ कहेंगे?
अरे वो सिपाही दहिया डंडे से डंडे से एक रिवॉल्वर वाले को फेस कर रहा है, उसको शांत करा रहा है।
ना वो ना हो, तब जो संभव जब वो संयम बरतते तब आप कहते हैं कि निकम्मी हो गई। आज एक एक सेकंड सर, आज आज केवल ए, एक मिनट देवेश जी, आज केवल एक कार्रवाई मात्र यदि हुई है, अभी जांच चालू हुई है, एक कार्रवाई मात्र हुई है, तब तक जो है उसकी जाति धर्म सब कुछ निकल के बाहर आ गया।
सिपाही एक डंडे वाला रिवॉल्वर से रिक्वेस्ट करके उसको शांत करा रहा है।
और एक व्यक्ति अभी आपकी टीवी चैनल में बैठ के कितनी बेशर्मी से बयान दे रहा है कि कपड़े देखकर जो है तो एफ I R दर्ज हो रहे हैं। तो ये तथाकथित जो सेकुलर बनने वाले लोग हैं, आज इनको जो है दो मिनट के अंदर में जात धर्म दिखने लगा और पुलिस पर आरोप लगने लगा।
चलिए शर्मा जी, सारी चीजों का सौ मर्जों की एक दवा है जांच, सौ मर्जों की एक दवा है इंसाफ।
अभी
जांच हो जाए, सच
बिल्कुल होनी चाहिए।
हाईकोर्ट में हाईकोर्ट विचार कर रहा है।
सामने आ जाए, सारी चीजें देश के सामने हो जाएं, तो सारे सवाल उठाने वालों के मुंह अपने आप बंद हो जाएंगे। लेकिन सवाल तो इसीलिए उठ रहे हैं ना क्योंकि जांच में भी ढिलाई दिख रही है।